हिंदु दर्म में बच्पन से लेकर मित्यू तक कुल 16 संसकार बताए गए हैं परंतु बहुत कम लोग ही इन 16 संसकारों के बारे में जानते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको इनी संसकारों के बारे में विस्तार से बताएंगे जिनका वर्नन नारद पुरान में किया गया है और ये भी बताएंगे कि इने संसकारों का इतना धार्मिक महत्व क्यों है नमस्कार और स्वागत है आप सभी का The Divine Tales पर एक बार से नमबर एक गर्बादान संसकार मित्रों हिंदू संसकारों में गर्बादान संसकार प्रधम संसकार है यहीं से शिशु का नर्मान होता है ग्रह स्थाश्रों में प्रवेश करने के पस्चात ही एक दमपत्ती को संतान उत्पन करने की मानिता दी गई है इसलिए शास्त्र में कहा गया है कि उत्तम संतान प्राप्त करने के लिए सबसे पहले गर्बादान संसकार करना जरूरी है माता पिता के रज एवं वीरे के संयोग से ही संतान उत्पत्ती होती है गर्बादान जीव का प्रथम जन्म है क्योंकि उस समय ही जीव सर प्रथम माता के गर्ब में प्रविष्ठ होता है जो पहले से ही पुरुष के वीरे में विद्यमान रहता है गर्म में संबोग के पश्चार वेनारी के रज से मिलकर उसके डिम्ब में प्रविष्ठ होता है और विकास प्राप्त करता है दांपत्य जीवन का सर्वोच उदेश, श्रेष्ट गुनों वाली स्वस्त, उजस्वी, चरित्रवान और यशस्वी संतान प्राप्त करना ही है मित्रो गर्बादान में मूरत का द्यान देना बहुत आवश्चक है शास्त्रानुसार गर्बादान हमेशा सूर्यास्त के बाग और दक्षिन की तरफ मुख करके ही करना चाहिए और इस संसकार वाले दिन बड़े बुजुर्गों और अपने कुल देवता का आशिरवाद लेना अनिवारे बताया गया है मित्रों ये संसकार गर्बदारन के तीसरे मह में किया जाता है इसका कारण ये है कि इस मह में शिशु का लिंग निर्दारन होता है इस मह में ये संसकार करने से गर्बस्थ शिशु के अंगों का विकास भी सही से होता है अब एक स्वस्थ संतान तो सभी दमपतियों की चाहा होती ही है ऐसे में इन संसकारों का योगदान उसमें सहयोग देने वाला होता है मित्रो गर्बस्त शिशु पर माता पिता के मन और सवाव का गहरा प्रबाव पड़ता है अताय माता को मांजिक रूप से गर्बस्त शिशु की बली प्रकार देखबाल करने योग्य बनाने के लिए इस संसकार का विशेश महत्व है दर्मगरंतों में पुन्सवन संसकार करने के दो प्रमुख उदेश्य मिलते हैं पहला उदेश्य पुत्र प्राप्ती है और दूसरा स्वस्त सुन्दर और गुन्वान संतान पाने का है पहले उदेश्य के संदर्ब में सुमृती संग्रह में लिखा है कि इस गर्ब से पुत्र उत्पन हो इसलिए पुन्सवन संसकार किया जाता है मित्रो इसका शाब्दिक अर्थ है सीमंत, अर्थार्थ केश और उन्नेयन, अर्थार्थ उपर उठाना, इस संसकार में पती अपनी पतनी के बालों को अच्छे से सवारता है जब महिला का गर्ब छे महिने का हो जाता है, तो उस समय माता को आने वाले शिशु के लिए सीमंतो नेयन संसकार प्राप्त करना होता है इस संसकार के द्वारा गरबती महिला को मानसिक मजबूती प्रदान की जाती है वहीं उसे सकारात्मक विचारों से परिपूर्ण रखना भी बहुत जरूरी है इस समय में बच्चे का विकास हो रहा होता है ऐसे में मा के रिदे में नई-नई इच्छाएं पैदा होती है और शिशू के मांसिक विकास में इन सभी इच्छाओं का पूरा होना अतिअवशक है क्युक्छी वे सब सुनता समझता है अते छटे या आठवे महिने में इस संसकार को कर लेना चाहिए नमबर 4. जादकर्म संसकार मित्रो जातकर्म संसकार हिंदु धर्म संसकारों में चौथा संसकार है गर्बस्त बालक के जन्म होने पर ये संसकार किया जाता है जातकर्म संसकार में वैदिक मंत्रों द्वारा, संतान के दिर्ग जीवी और मेदावी होने की मंगल कामना की जाती है इस संसकार से शिशु को कई दोशों से मुक्ती मिलती है इस संसकार में बच्चे को स्नान कराना, मुख आदी साफ कराना, मदू और गी चटाना शामिल है इस से माता के गर्ब में जो रस पीने का दोश रहता है वो भी दूर हो जाता है सोला संसकारों में नामकरन संसकार मित्रों पांचमा संसकार है सनातन हिंदु धर्म के अनुसार शिशु के जन्द के महज दसमे ही दिन उसका नामकरन संसकार करवा लेना चाहिए शुब दिन और मुहूरत के साथ ही राशी के अनुसार शिशु का नाम रखे जाने की खास एहमियत है मित्रो मनुश्य की योनी में जन्म लेना वैसे तो एक सौ बागे की बात है लेकिन नामकरन वाली जगर सबसे पहले वहाँ अभिशेक किया जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि शिशु में पूर्व जन्म का कुछ प्रवावर रह जाता है अभिशेक करने से उन प्रवावों से मुक्ती मिलती है इसके पश्चा कलश का थोड़ा सा जल लेकर या फिर गंगा जल हाथ में लेकर बच्चे का नामकर्ण संसकार करने वालों और उपकर्णों पर मंत्रोचारन के साथ उसका छिड़काव किया जाता है नाम प्रयाय दो होते हैं एक गुप्त और दूसरा प्रचलित गुप्त नाम माता-पिता के अलावा और किसी को भी पता नहीं होता शिशु का नया नाम लेकर सबके द्वारा उसके चिरंजीवी धरमशील स्वस्त एवं सुम्रिद्ध होने की कामना की जाती है मित्रो निश्क्रमन का अर्थ होता है बाहर निकालना इस संसकार के तहट शिशु को घर से बाहर ले जाकर सुर्य देवता के दर्शन करवाय जाते हैं। शिशु के जन्द के तुरंत बाद उसे सुर्य की रोशनी के करीब नहीं लाया जाता। इससे उसकी आँखों पर नकारात्मक प्रवावत पड़ सकता है। इसलिए जब बालक की आँखे तता शरीर कुछ पुष्ट बन जाएं तभी इस संसकार को करना चाहिए। अर्थार्थ जन्द के चोथे मास में निश्क्रमन संसकार कर सकते हैं। चार मास के बच्चे का ज्यान और करमेंद्रियां सशक्त होकर दूप वायू आदी को सहने योग्य बन जाती हैं। सूरे तता चंदर देव का पूजन करके बच्चे को सूरे और चंदर आदी के दर्शन करवाना इस संसकार की मुख्य प्रक्रिया है। अब चूकी मनुष्य का शरीर प्रिथ्वी जल तेज वायू और आकाश से बनता है। इसलिए बच्चे के कल्यान की कामना करते हुए ये संसकार किया जाता है। सात्वा अनप्राशन संसकार शास्त्रों में अन को जीवन का प्रान बताया गया है। अनप्राशन संसकार में पहली बार बच्चे को अन खिलाया जाता है। इससे पहले बच्चे का आहार सिर्फ मा का दूध होता है। जब बच्चा सात या आठ महीने का हो जाता है तब उसकी पाचन शक्ती प्रबल हो जाती है और उसके आहार में कई दूसरी चीजों को भी शामिल किया जाता है। इसकी शुरुवात अनप्राशन संसकार से ही होती है। आठवा चूडा करन संसकार मित्रो हिंदू दरम में आठवा संसकार चूडा करन है जिसे मुंडन भी कहते हैं। ये संसकार पहले या फिर तीसरे वर्ष में कर लेना चाहिए। इस संसकार में शिशु के सिर के बाल पहली बार उस तरह से उतारे जाते हैं। कहीं कहीं कैची से बाल एकडम छोटे करा देने का भी चलन है। बालक का कपाल लगवग तीन वर्ष की अवस्था तक कोमल रहता है। तक पश्चार दीरे-दीरे कठोर होने लगता है। गर्ब अवस्था में ही उसके सिर पर उगे बालों के रोम छिदर इस अवस्था तक कुछ बंद से हो गए होते हैं। अधा इस अवस्था में शिशु के बालों को उस तरह से साफ कर देने पर सिर की गंदगी किटानु आदी तो दूर हो ही जाते हैं। मुंदन करने पर बालों के रोम छिदर भी खुल जाते हैं। इससे नए बाल गने मजबूत वस स्वच्छ होकर निकलते हैं। नौवा कर्ण वेद संसकार वित्रो कर्ण कान को कहते हैं और वेद का मतलब होता है छेदना। इसका सयूक्त अर्थ कान को छिदवाना होता है। इस संसकार के लिए मृक्षिरा, रेवती, चित्रा, अनुरादा, हस्त, अश्वनी, पुष, श्रवन, गनिष्ठा और इक्षत्र में आप ये संसकार कर सकते हैं। इसे शिशु के जन्द के छटे, साथवे, आठवे, दसवे, वारवे या फिर उल्वे दिन करवाया जाता है। जहां बालक का कर्ण छेदन करते समय, पहले दाहिने और फिर बायकान को छेदते हैं, वहीं कन्या के साथ बिलकुल उल्टा किया जाता है। कन्या का पहले बायकान छेदा जाता है, और फिर दायकान, ये संसकार राहु केतु संबंदित दोश को खत्म करने में भी सहायक होते हैं। दसवां, यग्योपवीत, मित्रो यग्योपवीत संसकार को उपनयन या फिर जनयू संसकार भी कहते हैं। भी ये परंपरा चलती आ रही है जनेयू याने की यग्योपवीत में तीन सुत्र होते हैं ये तीन देवता ब्रह्मा विश्णू और महेश के प्रतीक हैं इस संसकार से शिशु को बल उर्जा और तेज प्राप्त होता है साथ ही उसमें आध्यात्मिक बाववी जागरत होते ह गैरवा, वेदारंब संसकार, मित्रो ये संसकार ग्यानारजन से संबंदित हैं शास्ट्रों में ग्यान को सरवपरी माना गया है प्राचीन काल में ये संसकार मनुष्य के जीवन में विशेश महत्वर रखता था यग्योपवीत के बाद बालकों को वेदों का अध्ययन केशांट का अर्थ है बालों का अंत करना या फिर उन्हे समाप्त करना विद्ध्या अध्ययन से पूर्व भी केशांट संस्कार किया जाता है शिक्षा प्राप्ती से पहले शुद्धी जरूरी है ताकि मस्तिश कर ठीक दिशा में काम करें प्राचीरकाल में गुरुकुल से शिक्षा प्राप्त करने के बाद भी केशांत संसकार किया जाता था। इसे करने के लिए शास्त्रों में उत्रायन का समय उचित बताया गया है। जहां मुंडन में पहली बार बच्चे के सिर्फ सिर्के बाल काटे जाते हैं। वहीं इस संसकार में सिर्के वालों के साथ-साथ पहली बार उसकी दाड़ी भी बनाई जाती है। मित्रो समावर्तन संसकार का अर्थ है फिर से लोटना। आश्रम या फिर गुरुकुल से शिक्षा प्राप्ति के बाद व्यक्ति को फिर से समाज में लाने के लिए ये संसकार किया जाता था। और इसका आशय है ब्रह्मचारी व्यक्ति को मनोव्यग्यानिक रूप से जीवन के संगर्शों के लिए तैयार करना। उचित उम्र में विवाख करना भी जरूरी है। पंदरवा वानप्रस्थ संसकार पुत्र के पुत्र अर्थार्थ पौत्र का मुख देख लेने के बाद मनुष्य पित्र रेन से मुक्त हो जाता है। गर चोड़ने की संभावना ना हो तो गर का दायित्व जेश्ट पुत्र को सौंप कर अपने जीवन को अध्यात्मिक जीवन में परिवर्तित कर लेना ही वानप्रस्थ संसकार माना जाता है। अपने भी कहा गया है कि ग्रहस्त के बाद वानप्रस्थ ग्रहन कर लेना चाहिए। इससे सारे मनोविकार दूर हो जाते हैं और मन में निर्मलता आती है जो सन्यास के लिए बहुत जरूरी है। सोल्मा अंतेश्ठी संसकार मित्रों हिंदूों में किसी की मृत्यू हो जाने पर उसके मृत्य शरीर को विदोक्तर रिती से चिता में जलाने की प्रक्रिया को अंतेश्ठी संसकार कहा जाता है। मनुश्यों को चाहिए कि वे जितना संभव हो सके उतने संसकारों का पालन व्यदिक नियमों के अनुसार करे। तो मित्रों हम उमीद करते हैं कि 16 संसकारों पर बनी हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आई हो तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने मित्रों रिष्टेदारों के साथ साजा करना ना भूलें। और ऐसी ही और भी धार्मिक एवं आध्यात्मिक वीडियो देखते रहने के लिए सब्सक्राइब कर लें The Divine Tales यूट्यूब चैनल और फेस्बूक पर लाइक करें हमारा पेज The Divine Tales हिंदी फिलाल आज के लिए बस इतना ही अब इजाज़त दें आपका बहुत बहुत शुक्रिया